ये देखो क्या खतरना कोड बोली है यहाँ पर कि I don't fear the man who has practiced 10,000 kicks once but I fear the man who has practiced one kick 10,000 times मतल़ देखे कितनी खतरना कितनी deep बात बोली है इसमें इसमें बोला क्या है कि मुझे उस इंसान से डर नहीं लगता है जिसने 10,000 kick की practice एक एक बार की है लेकिन मुझे उस इंसान से डर लगता है जिसने एक kick की practice 10,000 बार की है क्योंकि जिसने 10,000 kick की practice एक बार की है वो एक भी kick में उसने mastery हासिल नहीं की है ध्यान से सुनिए जिसने 10,000 kick की practice की है एक एक बार उसने एक भी kick में mastery हासिल नहीं की है लेकिन जिसने एक kick की practice 10,000 बार किये उसने उस kick में mastery आसिल कर लिये और जब उसे वो मौका मिलेगा ना सामने वाला चित हो जाएगा सामने वाला उठ नहीं पाएगा ये जब kick मारने का उसे मौका मिलेगा क्योंकि इसे master आसिल है 10,000 बार उसने practice किये इसी तरह हम क्या करते हैं हम ये source, वो source, वो source, वो source हर जगह से इकटा करने की कोशिश करते हैं हर जगह से एक एक बार पढ़ लेते हैं और फिर हम सोचते हैं कि result क्यों नहीं आ रहा है लेकिन सोचिए कि अगर आपने एक source पकड़ लिया और उसी पर आप टिके रहें उसी को आपने बार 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 रिवाइस करते रहें तो वो जो source है आपका वो source, वो subject उस पे तो आपके mastery हो जाएगी उस पे अगर कोई भी प्रश्न पुझा जाता है तो आपके mark बिल्कुल नहीं जाएंगे और इसलिए जरूरी क्या है जरूरी यह नहीं है कि आपने 10,000 किताबों को 10,000 sources को एक एक बार पढ़ा हो लेकिन जरूरी यह है कि आपने एक किताब को एक source को 10,000 बार पढ़ा हो जिसमें हम एक नहीं बलकि दो ऐसे newspaper कवर करते हैं जो हमारे exam perspective से काफी important है unacademy पर जूडने के लिए आपको unacademy app डाउनलोड करना पड़ेगा और उस पर आपको मेरी profile सर्च करनी पड़ेगी महीर मोगरे इस नाम से उसके बाद जो भी मेरे plus courses है आपको वहाँ पर नजर आएंगे जैसे कि मैंने MPSC के लिए course launch किया है जो की Marathi language में है तो इस course में enroll करने के लिए आपको मेरी profile में इस course पर click करना होगा जैसे ही आप इस course पर click करोगे आपको यहाँ पर get subscription का notification दिखाई देगा तो जैसे ही आप इस पर click करते हो एक next window open होगी जहाँ पर अलग-अलग subscription यहाँ पर दिये होंगे तो आप किसी भी एक subscription को यहाँ पर click कर सकते हो जो भी आपको suitable होगा उसके बाद आपको continue पर click करना है और जैसे ही आप continue पर click करते हो यहाँ पर आपको billing information जो है उसमें ले जाया जाएगा और उसी के साथ आपको यहाँ पर state जो है वो डालना होगा उसके बाद आपको next पर click करना है और जैसे ही आप next पर click करते हो तो इस तरीकी की एक window यहाँ पर open होगी अब यहाँ पर आपको referral code जो है वो यहाँ पर उसका एक box दिखाए देगा अब इस referral code में आपको code इंसर्ट करना है mmbin m-m-b-i-n mmbin यह code अगर आप वहाँ पर इंसर्ट करते हो तो उसके बाद यह code जो है referral code वो यहाँ पर apply इस तरीके से आपको दिखाए देगा जो पहले आपको 1400 रुपए थे 1400 रुपीज थे एक मेहने के अब उस पर आपको discount मिल जाएगा और वो सिर्फ 1260 रुपए पर आ जाएगा तो इसलिए आपको यह referral code जो है यह डालना बहुत ज़रूरी है और फिर उसके बाद आपको proceed to payment करना है उसके बाद इस तरीकी की next window open होगी जहाँ पर आपको net banking के through payment करने का option यहाँ पर दिया हुआ है various banks के through उसी के साथ साथ अगर आपको UPI के through यहाँ पर payment करना है तो उसका भी option यहाँ पर दिया हुआ है और finally आप किसी भी एक option को यहाँ पर click करके pay का अगर option click करते हो तो आपको यहाँ पर subscription निल जाएगी और जितने भी मेरे वीडियोज है वो सब आपको वहाँ पर दिखाए देंगे एक बार फिर से बोल रहा हूँ यह जो courses है यह MPSC exam के लिए है महारास्टर पब्लिक सर्विस कमिशन और यह मराठी लैंग्वेज में रहने वाले हैं सबसे पहले map-based exercise देख लेते हैं तो यहाँ पर यह जो country है यह country कौन सी है यह आपको बताना है यहाँ पर आपको zoomed image जो है वो भी नज़र आ रही होगी यह country काफी news में चल रही है disaster management से लेकर यह question यहाँ पर बन सकता है प्रिलिंस में आपको इस country के पुछा जा सकता है तो इसलिए वीडियो को pause कीजिए country के regarding information लिखिए और फिर वीडियो को resume कीजिए आप चैनल की membership को join कर सकते हो जहाँ पर आपको कई important videos मिलेंगे जो कि आपकी exam में काफी helpful हो सकते हैं जैसा कि मैं politics related साल भर के जो current affairs लेकर आ रहा हूँ उससे आपको बहुत फायदा मिलेगा उसी के साथ geography and CRT class 10 के जितने भी chapters है वो भी मेरे दोरा cover किये जा रहे हैं तो वो भी आपके लिए काफी helpful रहेंगे और disaster management की जो series है वो भी चल रही है तो जल से जल चैनल की membership को लीजिए और videos enjoy कीजिए आप मेरे videos से related कोई भी doubt आता है तो आप मुझे facebook या फिर instagram पर भी follow कर सकते हो pdf video updates के लिए telegram पर follow कर सकते हो link सभी की description में दीवी है आप दिखिए video जो है वो delay हो गया कुछ technical reasons के वाज़े से लेकिन इसके बारे में update मैंने already telegram पर कर दिया था तो इसलिए आप telegram पर जो भी updates आते हैं उसके लिए follow कर सकते हो video update भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा कब upload हुआ है जिससे की जैसे ही upload होता है आप video को enjoy कर सकते हो अब यहाँ पर the Indian Express का अगर हम explain section देखते हैं तो उसमें कई interesting कई important articles नज़र आते हैं जैसे की यह वाला अगर आप article देखोगे तो इस article के तो हम soul को touch करने वाले हैं काफी important है काफी अच्छी तरीके से गहराई में जाकर article को देखने ही कोशिश करेंगे hydrogen पर car कैसे run हो सकती है दूसरा यहाँ पर यह वाला article आता है crown act यह crown act क्या है तो यह भी हम देख लेंगे हमारे GS paper 2 के लिए important है तो देख लेंगे यह वाला जो article है Brexit, Scotland, Johnson, Britain यह वाला जो है यह फिलाल देखिए और जल्दबाजी होगी इस पर अगर हम अभी चर्चा करेंगे तो जब comprehensive perspective हमारे आपर मिल जाएगा, मतब Brexit पर कुछ result आता है, उसके बाद इसे देखना काफे interesting और काफे दिल्चस्प होगा क्योंकि अभी कुछ भी हो जाए, उससे हमें क्या फर्क पड़ रहा है लेकिन Brexit में अगर कुछ फर्क पड़ता है तो हमारे लिए import रहेगा, तो तब हम ये वाला article जो अच्छी तरीके से देखने के कोशिश करेंगे उसी के साथ साथ ये वाला जो article है, citizenship के बारे में बात करता है, citizenship act के बारे में बात करता है, अब citizenship की चर्चा पर वक्त खर्चा नहीं करना वही अच्छा है, क्योंकि comprehensively 14th का जो analysis था, उसे मैंने comprehensive तरीके से मैंने citizenship amendment बिल क्या है, वो पूरी तरीके समझाया citizenship किस तरीके से acquire की जा सकती है, वो पूरा explain किया, उसी के साथ आसाम में इतना protest cue देखने को मिल रहा है वो हमने वहाँ पर काफी सारी चीज़े है, मतलब इससे related जो भी चीज़े है, सब कुछ हमने already cover कर ली है, तो ये वाला article हो, ये वाला article हो, citizenship के बारे में बात करता है, तो हम बिल्कुल देखेंगे नहीं, ये वाला जो article है abandoned aid, तो ये हम देख लेंगे क्या है तो, GS paper 3 के लिए important है, और ये वाला जो article है ये भी हम देखने के कोशिश करेंगे, क्योंकि इसमें Supreme Court ने जो अभी चीज़ कही है उसके बारे में article बात करता है, तो ये भी बात करता है, तो मतलब क्या है जो architectural changes है, जो transparency है, वो कितनी रहने चीज़ है, उसके बारे में article बात कर रहा है, वही तह हिंदू में अगर हम देखते हैं, तो ये वाला article, फिर वही citizenship बिल्कुल important नहीं है, ये वाला article है जो हैदराबाद में जो rape, murder, accused, उनका जो यहाँ पर killing की गई, मतलब जिसे हम extra judicial killing कहते हैं, उससे related भी मैंने आपको पूरा comprehensive तरीके समझाया हुआ है, वही ये वाला अगर आप article देखोगे, ये वाला article काफी important है, तो अच्छी तरीके से करेंगे, कौन-कौन से passport के type होते हैं, वो भी हम इसके तरू समझने की कोशिश करेंगे, ये फिर Britain के बारे में बात कर रहा है, जल्दबाजी हो जाएगी, ये वाला जो article हैं हम नहीं देखने वाले हैं, हमारे लिए important नहीं है और उसी के साथ, ये वाला अगर आप article देखते हो citizenship amendment बिलके बारे में बात करता है, भाईया वही चीज़ है या, नहीं देखने वाले हैं फिर से अब पहला जो article यहां पर आता है, वो है the crown act, the crown act basically क्या है, हमारे jis paper 2 के लिए important है जुलई में इस साल क्या हुआ है, कैलिफोर्निया ये पहला state बना है USA का, USA का पहला state हम यहां पर USA की बात कर रहे हैं और कैलिफोर्निया USA का पहला state बनता है जिसने जो discrimination होता है, natural hair उसे illegal बना दिया है मतलब अब New York जो है, वो भी इसका suit फॉलो कर रहा है, उसके बाद New Jersey जो है वो भी यहां पर latest आया है USA के इसमें जिसने legislation जो है, वो पास किया है उसका नाम क्या है? Creating a respectful and open workplace for women act मतलब जिसे हम कहा रहे हैं, crown act अब यहां पर जो color होता है hair का color होता है, उसका जो texture होता है उस पर, यहां पर जो वो यहां पर लिये जाती थी, कि यह जो है यह तो inferior है, यह सब कुछ लिया जाता था और इसलिए यहां पर यह जो legislation है, यह पास किया गया जिसे की जो discrimination है specifically workplace पे वो यहां पर खत्प किया जा सके तो California यह कहा पर आता है यह हम एक बार देख लेते हैं map में तो यह हमारी खुबसूरत धर्ती हम zoom करते है तो भारत जो है, वो नज़र आता है अब USA की तरब जाने के लिए हम पूरा गुमना पड़ेगा, मतलब यहां पर अगर हमारी earth है तो पूरा उल्टे साइड आना पड़ेगा अफरिकन को, continent को हम पार करते हैं और यहां पर नीचे आपको जो South America है, वो नज़र आता है Latin America और उसी के साथ यहां पर आपको जो America है वो दिखाई देगा तो यह आप देख सकते हो, यह है America और उसी के साथ-साथ यहां पर corner में आपको California यहां पर नज़र आएगा San Francisco आप देख सकते हो San Jose आप देख सकते हो और उसी के पास यहां पर आपको Death Valley National Park जो है, वो भी दिखाई देगा यहां पर आप Death Valley National Park जो है वो भी देख सकते हो, तो यह भी काफी important Death Valley National Park तो यहां पर बहुत ज़दा discrimination जो है देखने को मिलता था जो color है, hair color है उसकी वज़े से तो इसी लिए यहां पर legislation लाया गया जिससे कि यह जो चीज है, discrimination है इसे illegal बना दिया जाए तो यह काफी important चीज हमें यहां पर देखने को मिलती है अब next article यहां पर आता है car hydrogen पर कैसे run कर सकती है GS paper 3 के लिए काफी important है यहां पर mains के लिए पर question आता है कि hydrogen fuel cell technology basically क्या है, इसके advantages और disadvantages आप discuss कीजिए अब देखिए आपर जुलई Tokyo Olympics देखने को मिलने वाले है Japan जो है, यह thousands of vehicle जो hydrogen cell technology पर based रहेगी जिसे fuel cell कहा जाता है वो यहां पर लाने वाली है और उसी के साथ साथ Supreme Court जो है, उन्होंने भी यह कहा है सरकार को, कि आप यहां पर इस तरीकी कोई feasible मतलब आप ऐसे technologies अगर ला सकते हो introduce कर सकते हो, तो यह आप लाईए जिससे कि हम जो air pollution है उसके साथ deal कर सके है, national capital region में क्योंकि आप सभी को पता है, डेली में बहुत ज़़ा pollution देखने को मिल रहा है तो अगर हम इस तरीकी कोई technology लाते है क्योंकि यह technology में basically होता क्या है, जो हम यहां पर pollutants देखने को मिल रहा है जो बीछे से धुवा निकल रहा है उसके जगह पर water vapors निकलते है जी हाँ, water vapors निकलते है और water vapors निकल रहे है इसका मतलब क्या है, वो pollution करेंगी क्या जी नहीं, pollution करेंगे नहीं इसलिए यह जो technology है काफी important role play कर सकती है pollution को कम करने के लिए pollution से deal करने के लिए और इसलिए Supreme Court ने कहा था कि ऐसी अगर कोई हम technology लेकर आ सकते है तो लेकर आनी चाहिए तो अब यहाँ पर यह समझना पड़ेगा हमें कि किस तरीके से technology काम करती है और किस तरीके से यहाँ पर धुए की जगप पर हमें water vapor जो है, वो देखने को मिलता है अब उसके ही पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि एक जो atom होता है ठीके, atom होता है, कोई भी कोई भी आप ले लीजिए, मतलब जो small unit अगर आप देखोगे तो उसका atom नजर आता है तो यह जो atom है, इसमें हमें protons, neutrons, यह center में देखने को मिलते हैं, nucleus में, जिसे हम positively charged और neutrons यह होते हैं, neutral इतना आपको समझ में आ गया अब बढ़ते हैं, आगे अब देखिए, यहाँ पर अगर आपको electricity generate करनी है ठीके, अगर आपको electricity generate करनी है, तो यह जो electrons है, इनका flow होना जरूरी होता है, उपर अगर आप देखोगे, तो यह item है, इसमें electrons flow हो रहे हैं, अब इस तरीके से, जब हमें flowing electron मिलते हैं, क्योंकि देखिए जो भी material होगा, for example, अपने एक iron ले लिया, तो जो electrons है वो randomly इदर उदर इदर उदर घूम रहे हैं, randomly रह रहे हैं उनकी position random है, लेकिन अगर वो flow होना शुरू हो जाते हैं ठीक है, flow होना शुरू हो जाते हैं, तो यह copper wire जो यहाँ पर लिया हुआ है, इसमें इस तरीके से आप देख सकते हो, electron जो है, यह flow हो रहा है यहाँ पर है negative charges यहाँ पर है positive charges मतलब क्या है, यहाँ पर energy का flow हो रहा है, जो charges से उनका flow हो रहा है, मतलब क्या है, यहाँ पर electricity जो है, वो build up हो सकती है, बस आपको देखिए, particularly अगर आप non-science background से हो, तो आपको all deep में जाने की जरुवत नहीं है, और जो science fields से होंगे, उन्हें तो पता ही होगा, मगर फिर भी आपको डरने की, घबराने की जरुवत नहीं है यहाँ पर आपको all deep जाने की जरुवत नहीं है सिर्फ आपको इतना ध्यान में रखना है electricity, जो है current, मतलब क्या है flow of charges, flow of charges मतलब क्या है, electrons का इस तरीके से flow होना, electrons इस तरीके से हमें flow होते हुए, नजर आते है और जब electrons flow हो रहे हैं तब जो हमें electricity है जो current है, वो देखने को मिलता है इतना आपको concept clear हो गया, कि मतलब electricity current बनने के लिए electrons का flow होना जरूरी है अब यहाँ पर क्या होता है fuel cell electric vehicle, यह एक device है जो कि source of fuel use किया जाता है as a source of fuel जैसे कि hydrogen, oxygen यहाँ पर create होता है, electricity यहाँ पर create की जाती है, electrochemical process के जरिए मतलब यहाँ पर अगर simply put किया जाए, fuel cell यहाँ पर जो fuel cell है, वो combine किया जाता है hydrogen और oxygen के साथ जिससे कि electric current जो है वो पैदा होता है electric current पैदा होने के साथ यहाँ पर byproduct क्या निकलता है water यहाँ पर byproduct निकलता है मतलब आप यहाँ पर ध्यान से देगिए जो byproduct हमारे काड़ी में आज जो हम diesel engine का इस्तेमाल कर रहे है उसमें किसका इस्तेमाल होता है petrol का इस्तेमाल होता है buy product क्या निकलते है pollutants निकलते है लेकिन यहाँ पर जो fuel cell का इस्तमाल किया जाएगा इसमें hydrogen और oxygen का इस्तमाल करके electric current डिवलप किया जाएगा electric current के सहारे पर गाडिया चलेगी और buy product क्या निकलेगा water, पानी जैसी की convention batteries होती है हमारी उसी तरीके से automobile में hydrogen fuel cell जो है इंस्टाल किये जाएगे जिससे की chemical energy को electrical energy में convert करेंगे किस तरीके से काम होता है तो यहाँ आप देख सकते हो यह है fuel cell का stack ठीक है fuel cell का stack है अब यहाँ पर आप normal अगर आप cell देखोगे उसमें यहाँ पर आपको catalyst जो है वो दिखाई देगा यहाँ पर catalyst जो है आप देख सकते हो और यहाँ पर होता क्या है कि hydrogen और oxygen इस तरीके से डाला जाता है अब hydrogen यहाँ पर आ रहा है तो यह क्या होगा यह जो rate आपको यहाँ पर नजर आ रहा है इसमें से वही तरीके से सिब electron क्योंकि चाहिए कि हमें सिर्फ electron वह पास होना चाहिए तो यहाँ पर क्या है? यहाँ पर है anode और यहाँ पर है क्या है? यहाँ पर है cathode अब anode जो होता है negative charge cathode होता है positive charge और उसी के साथ-साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो electron यहाँ से जाने की कोशिश करेंगे क्योंकि negative negative repel करते हैं negative positive attract करते हैं तो यहाँ पर क्या होगा जो electrons है वो यहाँ से जाने की कोशिश करेंगे सिब electrons जाने की कोशिश करेंगे क्योंकि जो protons है वो तो यहाँ पर attract हो रहे है ना क्योंकि यहाँ पर negative charge है तो यह attract हो रहे है सिर्फ electrons यहाँ से pass हो रहे है इस membrane के तरह यह होता है इस membrane से pass हो रहे है और फिर यहाँ से conduction करते हुए electrons का flow हो रहा है और फिर यहाँ पर जब यह oxygen से mix हो रहे है तो oxygen से जैसे ही mix होते है वैसे ही ये क्या होता है water क्या है H2O है ना hydrogen के दो molecules oxygen का एक molecule लगा develop हो रहा है वो बन जाएगा water vapor heat रहने के वज़े से water vapor रहेगा तो air और water vapor जो है ये byproduct भाहर निकलेगा तो आपको पूरा process जो है वो समझ में आ गया है किस तरीके से ये जाने की कोशिच कर रहा है कि यहाँ पर proton जो है proton और electron इस तरीके से electron जो है वो यहाँ से move होंगे तो और एकदम detail में हमें जाने की जरुवत नहीं बस आपको इतना समझ ना है किस तरीके से ये काम करता है अब देखिए अब इतना छोटा सा अगर हम बैटरी लेंगे सेल लेंगे तो वो तो इतनी बड़ी कार को चला नहीं पाएगा कार को चलाना है तो हमें बड़ी arrangement यहाँ पर लेनी पड़ेगी तो इस तरीके का जो fuel stack है वो हम यहाँ पर लेते हैं और इस तरीके से किस तरीके से कार में इस्तमाल किया जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह है fuel port यहाँ पर fuel जो है आप fill up कर सकते हो है ना यहाँ पर आपको बैटरी जो है यह उपर यहाँ पर बैटरी जो है आपको दिखाई देगी और उसी के साथ यहाँ पर आपको hydrogen tank जो है वो दिखाई देगा और उसी के साथ यहाँ पर एक safeguard जो है वो यहाँ पर दिखाई देगा उसी के साथ यह रहेगा power control unit यहाँ पर power control unit रहेगा और यहाँ पर जो fuel cell stacks है वो रखाई जाएंगे मतलब यहाँ से क्या होगा Hydrogen जो है Hydrogen इसे पास किया जाएगा और Hydrogen अगर पास करते हैं तो ओब हैसे कि यहाँ पर क्या होगा जो Electrons है वो यहाँ से Stalks से Move होना शुरू होगे यहाँ पर जो Electricity है वो Generate होगी और Electricity Generate होगी मतलब क्या है बनेगा मतलब गाड़ी यहां पर चार्ज होगी और फ्लो होना शुरू करेगी तो इस तरीके से बिना एकदम कम noise से और vibration से जो electric motor है वो काम करेगी और car को यहां पर आगे बढ़ाएगी तो यह बहुत important है आपको पता रहना किस तरीके से यह काम करता है तो इसका phenomenon आपको पता क्या जा रहा है electricity को generate करने के लिए अब battery electric vehicle अगर आप देखोगे जो battery electric vehicle होती है जिसमें already battery होती है उसे charge करना पड़ता है और वो charge होकर फिर यहां पर चलती है बराबर है लेकिन यहां पर क्या हो रहा है यहां पर आपको जिस तरीके से आप petrol fill up करते हो है ना जिस तरीके से piston यहां पर काम करता है piston कैसे काम करता है इस तरीके से काम करता है मतलब यहां से निकल रहा है आपका petrol ठीक है यहां से petrol निकल रहा है फिर उसके बाद यह जो piston है यह इस तरीके से to and from move हो रहा है और फिर यहां पर combustion हो रहा है यह आग पकड़ी यहां से जो आग है बहार निकल यहां से दोनों तरफ से आ रहा है, ऐसा आप समझ सकते हो, फिर यहां से बाहर आग निकल रही है, धुवा निकल रहा है, तो इस तरीके से यह दुवा निकल रहा है, यह byproduct होता है, इसमें काफी pollutants होते हैं, है ना, तो यह जिस तरीके से काम कर रहा है, आपको diesel डालना पड़ फिर यहां पर combustion होगा, और यहां पर काम होगा, इसी तरीके से यहां पर भी आमें देखने को मिलता है, hydrogen cell में, इसमें क्या होता है, hydrogen आपको fill up करना है, फिर hydrogen यहां पर pass होगा, उसमें से electron pass होगे, electricity generate होगी, और byproduct यहां पर water vapor जो है, मतलब H2O, यहां पर बाहर निकलेगा, तो यहां पर जो phenomenon है, वो इस तरीकी का अपनाया गया है, कि electricity generate कैसे करना है, real time basis पर electricity generate करना है, जैसे गाड़ी चलेगी, electricity generate होगी, लेकिन अगर battery electricity vehicle देखते हैं, तो उसमें battery already charged होती है, आपको पहले charge करना पड़ता है, फिर उसके बाद आप गाड़ी चलाते हो, फिर बैट hydrogen fuel cell में आपको इस तरीके से नहीं करना है, पहले battery charge नहीं करना है, यहां पर electricity real time में generate की जा रही है, यहां पर क्या होता है, यहां पर petrol diesel डाला जाता है, उसी तरह यहां पर क्या है, oxygen जो है, और fuel, मतलब diesel हो या petrol हो उसका supply किया जाता है, इसमें क्या होता है, इसमें hydrogen जो है, और यहां पर oxygen जो है, उसका यहां पर supply होता है, तो इस तरीके से हमें देखने को मिलता है, conventional internal combustion engine इस तरीके से काम करता है, उसी तरीके से यह भी हमें देखने को मिलता है, अब इसके advantages क्या-क्या है, सबसे पहला advantage तो क्या आता है, fuel cell का, strong advantage है, conventional जो combustion based technologies है, उसमें क्या है, कि यह काफी clean है, काफी clean है, मतलब जो greenhouse gases से एकदम smaller quantities में produce होती है, कोई भी pollutant यहां पर health को problems नहीं देता है, ठीक है, water vapor greenhouse gas है न, greenhouse मतलब जो गर्मी है वो पैदा होगी, मगर pollutant पैदा होगे क्या, pollution यहां पर होगा क्या, नहीं, क्योंकि pollutants यहां पर पैदा नहीं होते है, उसी क यहां पर emit करता है, यहां पर किसी भी तरीके से कोई pollutant हमें देखने को नहीं मिलता है, और यह जो sales होते हैं, ऐसे जो sales है, वो energy efficient भी होते है, than traditional combustion technologies, क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है, particularly जितना इस्तमाल किया जा रहा है, उतना ही हो रहा है, efficient मतलब क्या है, कि जितना आप input द पड़ा, और आपको 10 मार्क मिल रहे है, एक इनसान ने 100 मार्क का पड़ा, और उसको 10 मार्क मिल रहे है, efficiency किसकी जादा है, efficiency इसकी जादा है, क्योंकि इसने जितना output दिया, जितना input दिया, उतना ही output मिला, इसने जितना input दिया, उसका बहुत ही कम, 10% ही उसको output मिला, तो efficiency इ उसमें आपको पहले चार्ज करना है, मतलब आपको यहाँ पर ज़्यादा रेंज नहीं मिलती है कि आप ज़्यादा दूर तक जा पाओ, बैटरी खतम हो जाएगी, मगर यहाँ पर क्या हो रहा है, रियल टाइम में आप फिल अप कर रहे हो, मतलब आपके पास हाइड्रोजन फिल अप पड़ा हुआ है, ऑक्सिजन आपके पास पड़ा हुआ है, बस उसको आपको इस्तमाल करना है, तो यहाँ पर क्या होता है, जो रेंज है वो काफी एकसीड होती है, मतलब काफी दूर दूर तक भी जा सकते हो, टैंक को एक बार फूल करने के बाद, तो यह एक इस पारी है, सबसे पहली प्राइलम तो क्या है, यह है कि यह मतलब निकालना है अगर इसको, निकालना है तो काफी मुश्किल है, देखें हाइडरोजन जो है वो अवेलेबल काफी जाता है, लेकिन इतने बड़े समंदर में आप बोलोगी अवेलेबल है, हाइडरोजन तो हर जगा है, लेकिन उसे निकालना भी पड़ता है, तो उसे जब निकालना है, एक्स्ट्रैक करना है, उसके लिए बहुत इनरजी यहाँ पर लगती है, मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, हाइडरोजन के ग्रीन क्रिडिशेल पर भी यहाँ पर सवाल पैदा हो रहे है, क्यों हो change करने के लिए आपको energy जो है वो तो लगेगी ही है ना often क्या है fossil fuel जो है sources महीं से आपको energy लगेगी और इसलिए इसके green credential पर मतलब ये कैसा हो गया ये ऐसा हो गया कि अगर आप कोई वड़ा पाव खा रहे हो वड़ा पाव खाने से अगर आपको कोई भी problem नहीं आता है पाव खाने से लेकिन पाव अच्छी नहीं लगती तो वड़ा पाव के साथ ही आपको खाना पड़ेगा वड़ा खाना ही पड़ेगा तो वड़ा जो है आपकी health को खराब हो रहा है उसी के साथा safety पर भी काफी questions उठते हैं क्या उठते हैं जैसे कि hydrogen जा है काफी exclusive है exclusive है petrol से भी जादा मतलब अगर for example आप सोचेगी कहीं leakage leakage हो गया hydrogen तो फिर तो भई या गाड़ी कितनी भी protected रहो कितना भी protection रहो वो उड़ना ही है तो यह काफी problematic जीज है कि hydrogen जो है काफी exclusive है इसलिए अगर उसे misplaced किया जाता है अगर वो इसमें आ जाती है कई problem में आ जाती है leakage हो जाता है तो काफी भयानक burst आमें देखने को मिल सकता है उसी के साथ साथ यहाँ पर hydrogen fuel tank इसमें जो ह होता है वो highly durable carbon fiber से बना होता है जिसकी strange जो है वो यहाँ पर test की जाती है काफी bullet too late के साथ यहाँ पर clearly दिया जाता है triple layer hydrogen tank को यहाँ पर दिया जाता है इसलिए बूला जा रहा है कि यह safe तो रहे गाई जो tank हम यहाँ पर इस्तमाल कर लेंगे लेकिन लेकिन हो गया अगर तो क गाडिया है वो क्योंकि देखे इतनी भारी भरकम tank यहाँ पर ली जाएगी यह सारी technology यहाँ पर लाई जाएगी तो अब यहाँ पर car जो है वो expensive हो जाएगी है ना तो अब यहाँ पर आप सोचोगे कि देखो यार हमने positive aspect क्या देखे थे इसके environment perspective से काफी positive aspect है इसके लेकिन अगर disadvantage में देखे जाए तो यह expensive हो जाएगी यह risky भी है कि अगर hydrogen leak हो गया तो फूटी जाएगा यह सब कुछ है लेकिन फिर भी देखिए इसका अगर इस्तमाल proper तरीके से किया जाए तो एक बहुत अच्छे तरीके से जो future है उसमें हमें देखने को मिल सकता है तो यह हमें टोटल advantages और disadvantages जो है hydrogen इसके देखने को मिलते है hydrogen fuel cell के और किस तरीके से यहाँ पर car जो है इस पर चल सकती है वो भी proper तरीके से comprehensive तरीके से हमने यहाँ पर देख लिया है तो यह मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा comprehensive view इसका मिल गया होगा अब next यहाँ पर आता है band aid अब यहाँ पर band aid किसके बारे में है तो देखिए अभी हाली में क्या हुआ है जो national pharmaceutical pricing authority है जिसे हम NPPA कहते हैं अब यह वाला question जो है यह वाला question मैंने already जो कौन बनेगा is है उसमें cover किया हुआ है तो कौन बनेगा is series अगर आप नहीं देखते हो तो वो जरूर देखिए उसमें जो भी current affairs होते हैं दीन बर के वो cover कर दिये जाते हैं तो NPPA जो है यह मतलब इसने क्या किया कि जो 21 essential drugs थे उनकी prices यहाँ पर manufacturer को allow कर दिया कि आप इसकी prices बढ़ाईए अब mostly होता क्या है mostly होता ऐसा है कि देखिए बहुत सारे prices ऐसे हैं communities के for example cancer की को बहुत जादा रख दी जाती है तो वो तो सिव अमीरों के लिए रहेगी गरीबों के लिए नहीं रहेगी तो गरीबों के लिए भी वो available रहे इसलिए यहाँ पर क्या करता है national pharmacological pricing authority कि जो prices सही से control करता है कि आप इसकी price इतनी ही रखो जो stands होते हैं stands मतलब क्या है जो heart attack आते लिस्ट होती है उसकी एक proper list होती है उसमें जो drugs दिये गए है उनकी यहाँ पर जो prices है वो control की जा सकती है उसकी prices जो है उसे यह monitor कर सकते हैं कि आप prices कम करो तो यहाँ पर सवाल यहाँ आता है कि यहाँ पर क्यों फिर बढ़ाने के लिए अनुमदी दी गई क्योंकि देखिए जो manufacturers है उनका यह बोलना है कि हमें पूर नहीं रहा है मतलब हमें यहाँ पर यह हो नहीं रहा है प्रापर हमें वाइबिलेटी दिखा ही नहीं दे रही है क्योंकि आप यहाँ पर आये गए जो prices है वो कम कर रहे हो और उसी के साथ हुआ क्या है तो China जो है China से हम बहुत सारे product import करते हैं चाइना से जो import होता है तो obviously कि हमारी prices चाइना की commodities पर dependent है और चाइना में क्या हुआ बीच में ऐसा हो गया था कि crackdown आ गया था जिससे की क्या हुआ प्राइस बहुत साथा बढ़ गई अब यहाँ पर चाइना में प्राइस तो बढ़ गई एक commodity हम स्टेंट लेते ह उसकी किम्मत यहाँ पर पहले 100 रुपे थी और यहाँ पर जो price control है उसके हिसाब से भी यहाँ पर 100 के आसपस जो किम्ते हैं वो रखी गई कि आप 100 के उपर यह किम्मत जो है वो नहीं बढ़ा सकते हो उसके बाद क्या हुआ यहाँ पर crackdown हो गया और stand की किम्मत एकदम 200-200 र पाएगा भईया इसलिए फिर क्या हुआ National Pharmaceutical Pricing Authority ने बोला कि यहाँ पर यहाँ पर इन्हों ने क्या किया कि 21 essential drugs जो है उस पर 50% तक मतलब अगर किसी के 100 रुपे थी तो वो 50% मतलब 1500 रुपे तक उसकी किम्मत जो है वो यहाँ पर कर सकते है तो यह सारी चीजे हमें यहाँ पर देखने को मिली अब एक्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉंट क्या है National Pharmaceutical Pricing Authority क्या है यह समझना तो National Pharmaceutical Pricing Authority जो है Government Regulatory Agency है जो कि Pharmaceutical Drugs जो होते हैं भारत में उसकी Prices को कंट्रोल करता है यह Pricing Authority नहां ही बताता है कि Prices को यहाँ पर कंट्रोल करेगा है ना 1997 में देखन Department of Pharmaceuticals, Minister of Chemicals and Fertilizer एक Independent Regulator है यह भी आपको ध्यान में रखना है तो इसके बारे में यह information आपको रहनी चाहिए यह काफी important हो जाता है उसी के साथ है कि कि यहाँ पर जो भी provisions होते हैं drugs के price control से related तो यह यहाँ पर enforce करना उसे implement करना legal matter जो आते हैं जो authority उसके decision में उसे deal करना जो shortage हो रहा है और यह drugs की हमें जरूरत है उसी के साथ यहाँ पर जो data है production पर उसे maintain करना एक्सपोर्ट और import जो होता है drugs का उसे maintain करना market share जो होते है individual companies के वो यहाँ पर देखना profitability जो है companies की वो यहाँ पर देखना और bulk drugs formation जो है वो यहाँ पर उस पर नज़र रखना उसी के साथ यहाँ पर sponsor relevant studies जो है वो यहाँ पर undertake करना pricing of drugs और pharmacological जो होती है उसकी उसी के साथ यहाँ पर staff members जो होते हैं उनका यहाँ पर appointment है न recruit करना officers को staff members को उसी के साथ यहाँ पर जो advice है central government को vote enter करना जिससे की drug policies में अगर उन्हें कोई changes करना है तो उसी के साथ central government जो है उन्हें यहाँ पर assistance provide करना कि क्या-क्या assistance लगेगा क्या-क्या इसमें problem साएंगे वो सब कुछ यहाँ पर देखना तो यह 8 इसके functions है जो कि आपको proper तरीके से पता रहना बहुत जरूरी है अब next article यहाँ पर बात करता है sign और symbol में difference क्या है मतलब basically जो यहाँ पर अभी lotus का symbol नजर आया है passport पर उसके बारे में पुरी controversy निकली है और इसलिए उस बारे में article जो है बात कर रहा है GS paper 2 के लिए काफी important है अब देखिए हमारे लिए समझना क्या ज़रूरी exam perspective से कौन कोंसे type के passport होते है तीन तरीकी passport हमें भारत में देखने को मिलते है एक होता है dark blue color का एक होता है white color का और एक होता है महरूम color का dark blue color का regular Indian passport है सभी को मिलता है मतलब यहाँ पर जो आम नागरिक है उसे यहाँ पर passport मिलेगा अगर आप यहाँ पर कोई official हो मतलब for example अगर आपने कोई UPSC exam clear कर ले या फिर कोई भी सरकार में अगर आप कुछ काम कर रहे हो तो उन्हें white color का passport जो है वो यहाँ पर दिया जाता है और उसके बाद इसे S passport भी कहते हैं उसके साथ यहाँ पर जो diplomats होते हैं for example अगर आपने UPSC clear कर ली और UPSC clear करने के बाद आप IFS बन गए Indian foreign service आपने opt की और उसके बाद आपको यहाँ पर महरूम कलर का passport जो है वो मिलेगा diplomat ये तोर पर कि आप diplomat हो तो आपको महरूम कलर का मिलेगा तो ये तीन तरीके के passport जो है आपको दिखाई देते हैं अब नॉर्मली देखाई जाथ सबसे ज़्यादा passport यहाँ पर जो dark blue color के हैं वही spread होते हुए नजर आते हैं क्योंकि वही बहुत लोगों को चाहिए होते हैं अब हुआ क्या है कि आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर जो lotus है lotus की figure आपको यहाँ पर नजर आ रही होगी और यह security purpose के लिए यहाँ पर लाई गई है ऐसा बोला जा रहा है अब देखें जैसे ही यह figure जो है वो social media पर circulate हुई उसके बाद से काफी controversy इसको लेकर चुरू हो गई थी इतनी controversy हो रही थी और उसके बाद यहाँ पर Parliament जो है वहाँ तक यह बाद गई और फिर जो सरकार है उनके तरब से clarification यहाँ पर आता है कि यह जो है हम security purpose के लिए security feature यहाँ पर passport में add कर रहे हैं और जो भी यहाँ पर national चीजे होती है animal हम इस्तमाल कर लेंगे तो यह सारी चीजे हम इस्तमाल करने वाले है आय मेनों में पहले यहाँ पर हम national जो हमारा flower है उसका इस्तमाल कर रहे है इसलिए आपको lotus यहाँ पर दिखाई दे रहा है और यह पता करने के लिए कि यह passport authentic है या नहीं है अब दिखिए यहाँ पर national symbols अगर हम देखते है इंडिया के तो यहाँ पर हमें जो national animal है वो देखने को मिलता है royal Bengal tiger उसी के साथ national emblem हमें इंडिया का national emblem यह देखने को मिलता है national flag है यहाँ पर tiranga है न national currency यहाँ पर rupee है national bird अगर हम देखते हैं तो वो है पिकॉक, उसी के सासा नैक्शनल फ्रूट अगर हम देखते हैं तो वो है मैंगो नैक्शनल ट्री अगर हम देखते हैं तो वो है बनियान, नैक्शनल फ्लावर अगर हम देखते हैं तो वो है लोटस, नैक्शनल रेप्टाइल अगर हम देखते हैं तो वो है king cobra, देखें ये काफी जी लोगों को पता नहीं होता है, national reptile अगर हम देखते हैं, तो वो है king cobra national heritage animal अगर हम देखते हैं, तो वो है elephant national animal क्या है royal bengol tiger, national heritage animal देखा जाए, तो वो है elephant, father of the nation महात्मा कांदी है, national aquatic animal अगर देखा जाए, तो वो है gangetic dolphins और इंडिया का wonder of the world देखा जाए, तो वो है ताज महल, national river अगर देखा जाए, तो वो है ganga, तो यहाँ पर जो सरकार है, उनके द्वारा बोला गया, कि यहाँ पर हमने जो lotus है, वो लिया है national flower के तौर पर, और इसी तरीके से जो भी national symbols है, वो अलग-अलग इसमें, imno में हम यहाँ पर डालते रहेंगे for a security purpose, लेकिन उसके बाद भी, यहाँ पर जो चीजें हैं, वो रुकी नहीं, क्योंकि एक तो अगर आप देखो कि BJP जो है, उनका यहाँ पर जो symbol है, वो भी है lotus, है ना तो इसी के साथ यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि क्या है, सेफरनाइजेशन करने का काम चल रहा है यहाँ पर, और उसी के साथ साथ दूसरी चीज यह भी निकल कर आई, कि आपने इसको notify नहीं किया है, officially अगर देखा जाए, तो national flowers यह उसे officially यहाँ पर करके notify नहीं किया गया, तो फिर आप जिसे notify नहीं किया, फिर आप यहाँ पर security purpose के लिए कैसे डार रहे हो, यह भी सवाल यहाँ पर कई ज़्यादा उठने को और देखने को मिले, अब दिखें, यहाँ पर जो author है जो यहाँ पर article जिने लिखा है, उन्होंने मिनिंग होता है, sign का एक singular मिनिंग है, एक sign करती मतलब एक single मिनिंग है उसका, और universal इसके लिए single मिनिंग रहेगा, लेकिन जो symbol होता है, उसके multiple meanings होते हैं उसके context shift होते हैं, उसके meaning change होते हैं, for example red color अगर देखा जाए, तो यह stop का sign है traffic में लेकिन fertility का symbol है हिंदुईजम में चाइना में देखा जाए, तो यह devil जो devil और scarlet woman है, उसका एक symbol है और Christianity में देखा जाए, तो Santa Claus जो है, उसका एक symbol है मतलब समझ रहे हो, कि यहाँ पर अगर rate देखा जाए, तो sign हर जगह सेम है, कि यह stop का sign है, हर कोई, मतलब Christian हो, या फिर Chinese हो या फिर Hindu हो, कोई भी वहाँ पर रुकेगा, क्योंकि वो एक sign है सब के लिए सेम है, लेकिन symbol यह अलग-अलग होता है symbol के रूप में अगर rate कलर देखा जाए, तो यह अलग-अलग होता है, चाइना में ने चक्र इस्तमाल किया, लाइन इस्तमाल किया तो क्या यह है, ऐसा sign इस्तमाल किया या फिर symbol इस्तमाल किया sign अगर इस्तमाल किया है, तो ठीक है लाइन का जो इस्तमाल किया जाना है चक्रा का इस्तमाल किया जाना है, है ना मतलब यह जो चीजे है, constantly इस प्रिडम श्रकल के दवरान जो लोगों ने देखा था चक्र का इस्तमाज चक्र जो है वो पहिया चलता रहता है तो उसी उसी perspective में क्या अशोक ने भी उस चक्र को देखा होगा जब वो चक्र बनाया होगा तो क्या हम उसे as a symbol इस्तमाल कर रहे हैं या as a sign इस्तमाल कर रहे हैं ये भी समयना दरूरी है ना अगर हम इसे ऐसा sign इस्तमाल कर रहे हैं तो ठीक है हम उसे देख रहे हैं universal वही perspective होता है लेकिन ऐसा symbol अगर हम देखते हैं फिर तो अलग-अलग हो जाएगा फिर तो यहाँ पर भी धर्म आ जाएगा अशोग जो है वो हिंदू था तो फिर क्या हम हिंदू चीज़े ही इस्तम है या फिर symbol है लेकिन हमें basically difference क्या पता होना चाहिए यहाँ पर कि sign या फिर symbol इन दोनों में difference क्या होता है अब यहाँ पर next article जो है वो आता है realization not reform मतलब यह क्या है मारे GS paper 2 के लिए important है अभी देखिए अभी recently क्या हूआ Supreme Court ने जो सबरी माला case हुआ तो larger constitutional bench को दिया और उसमे कि women जो है वो mosque में enter करने में allowed नहीं किया जाता है तो यह भी चीज़ उन्होंने include की इसलिए यहाँ पर जो author है वो यहाँ पर बताना जाती है कि यहाँ पर जो interpretation Supreme Court के त्वारा किया गया है specifically जो women को mosque में enter नहीं होने देते हैं उसके सिलजिले में तो यह सिधे तरीके से गलत ह यहाँ पर mosque में बिल्कुल जो women से उन्हें enter करने दिया जाता है और यहीं पर उन्हें अलग-अलग examples दिया है जैसे कि Islam में कोई restriction नहीं है women के entry पर mosque के लिए और इसका biggest living proof जो है वो है मस्जिद अलहरम मक्का में जो हमें देखने को मिलता है और यह holiest site है Muslims के prayer के लिए और thousands of म mosque का वहाँ पर जाकर pray करती है five times everyday तो इससे हम यह बता सकते हैं कि यहाँ पर महिला जो है जो women है उन्हें यहाँ पर mosque में enter करने के लिए कोई भी problem नहीं है उसी के साथ question यह भी raise होता है कि यहाँ पर separate designated area होता है महिलाओ के लिए मतलब यहाँ पर पुरुष है और जो महिला है उनके लिए separate area होता है कि वो नमाज वहाँ पर पढ़ सके, offer कर सके तो यह एक discriminatory act है ऐसा भी question जो है वो raise किया जाता है लेकिन in fact यहाँ पर author के द्वारा क्या बोला गया है कि यहाँ पर every fraction of space जो है mosque के अंदर की वो equal value रखती है worship के terms में मतलब इस तरह कोई भी sanctum यहाँ पर ह के लिए तो बिलकुल महिला है जो है उन्हें यहाँ पर नहीं रखा जाता है अलग और उन्हें restrict जो है वो नहीं किया जाता है इसलिए Supreme Court के त्वारा जो भी चीज़ें यहाँ पर बोली जा रही है सबरी माला issue को लेकर कि यह gender inequality का case है सेम उसी तरह है जिस तरह से इसलाम में हमें जो महिला है उन्हें रोका जाता है उसी के साथ separate उन्हें designated area दिया जाता है प्रे करने के लिए तो यह भी discriminatory act है यह सीथे तरह के से author ने आपर खारिस किया है गलत बोला है तो finally हम यहाँ पर हमारी map based एक size पर आते हैं तो यह हमारी खुबसूरत दर्ती हम zoom करते हैं तो ह हम east में आ गए और यहाँ पर आप देखोगे तो country आपको दिखाई दीगी वो है फिलिपीन्स फिलिपीन्स वो country है जो मैंने आपसे map में पूछी थी क्योंकि यहाँ पर हमें जो earthquakes है वो देखने को मिल रहे हैं इसलिए यहाँ पर आप देख सकते हो जो सबसे important site है वो है मनी मनीला है तो यह काफी important है तो यह भी आपको पता रहना चाहिए फिलिपीन्स उसी के साथ South China Sea को लेकर यहाँ पर जो problems है वो चलते ही रहते हैं तो इसलिए इसके बारे में आपको पता रहना बहुत जरूरी है और मैं उमीद करता हूँ कि आपने इसके बारे में जो comment section है उस